मन की बात को जानना, व्यक्ति के मन में क्या चर रहा है, क्या उसकी भावनाएं हैं, उसके तरंग जो है तैसे हूँ, यह एक अनमोल और बहुत ही सक्ति साली विद्या है, इस साधना के जरिये आप उसके बिना बोले ही, बिना कुछ बताए, उसके वर्तमान में क्या चर रहा ह कि पहने वाला और अतीद में क्या हुआ है उसके सांद्ण। यह सब चीजें आपको समझ में आ जाएगा, पूरी तरह से एक्योरेड जान जाएँगे, कि उसके जीवन में कोई समस्षा है, relationship से समप्क्षा है, घर परिवार से समप्षा है धन से समबन्दित समप्षा है, नौपप्रि यह चाक्री से समबन्दित समप्षा है आप उसे देखकर ही जान जैंगे और इस जो ज्यान है या फिर जो साद्रा है इसके जरिये आप अपने जीवन को बहुत ही ज़्यादा खुशाल और सुक्मे बना सकते हैं अगर आप साधी सुधा है या फिर रिलेस्टिक में है या फिर प्यार करते हैं तो आपके जो साथी है पार्टनर है उसके मन के विचारों को आप वड़ी असानी से उसके बीना बोले ही समझ जाएंगे इस दुनिया में अक्सर होता यहाँ है कि व्यक्ति जो है अपने भीतर खुद क्या चाहते है उसे खुद नहीं मालूम है वह चाहता क्या हे और होता क्या है या उसको समझ में नहीं आता है तो उसके लिए आपको इस विद्या के जरिए उसके जो भावन आये हैं उसको पूरी तरह से जानने के बाद यू समझ सकते हैं कि आप कुछ समस्य होने से पहले ही हल कर लेंगे जैसे आप यूं समझेए, जब इस साधना को करेंगे तो आपके अंदर अध्व्यृती शक्ति, आपके मन के अंदर आपके जो भीत्री आया में जिसे तीसरी सक्ति कहते हैं, तीसरी आँक्त खरते हैं वह इतना जाग्रित हो जाएगा कि आप उसके जरिये उन सब चीजों को समझ जाएगे कि आपका साथ ही नराज क्यों है या फिर उदास क्यों है क्या होने वाला है आपके समझे में जिससे की कोई समझ्चा हो उसको आप तुरंत ही सुल जा लेंगे अगर आपको यहां पता च तो आप उस समस्या को आने से पहले हल कर देंगे, कैसे जब आपके सांठी या फिर पती पत्नी उसके सांथ आपकी लड़ाई छंगड़ा होने वाला है, तो आप उन चीजों को नहीं करेंगे, जिसके कारण हुआ इस्तिती पैदा होगी, आप उल्टा करेंगे, उसका ख्या रखेंगे उसे प्यार देंगे मतलब आप होने वाली चीजों को पहले ही अभास कर देंगे समझ जाएंगे और उसके बाद जो समस्या उपन होने वाला रहेगा उसे हटा देंगे और आपके जीवान में कोई भी समस्या दिक्त नहीं जीवान एक तम आनंद में खुस्यों से होगा लेकिन उसके लिए इसको सीखना जबी है तभी आपके भीतर में उर्जा के लेवल में जिसे हम तीसरी आंख मैंने बताया आप प्रति के भूत भविश्य वर्तमान को भी समझ जाएंगे कि किस कारण से उसके साथ या समस्या हुआ या फिर भविश्य में क्या होने व सबसेपेली चीज को आपको अकेला चाहिए एकां चाहिए एकांथ में आपको एक इलास पानी उसके आफो test इसके बाद 10 मिनट विएटे हैं, उसके बाद 15 मिनट ऐसे समय को बढ़ाते जाए और ध्यान सिर्फ आपको अपने अंदर लगाना है, बाहर कुछ भी चीज़ों मेरे ध्यान दियान नहीं लगाने है, आपको अपने अंदर ध्यान लगाना है, फिर आपकी जो तीसरी आँख ह वह चागलिप होना सुर्व हो जाएगा इसे निरंतर्म करते रहे ये तब होगा